Hello friends, welcome to this video class. Friends, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा कॉलम बेस्ड क्वेश्चंस और इन कॉलम बेस्ड क्वेश्चंस को किस तरीके से करना है, बेस्ट tricks क्या हैं, ये मैं डिस्कस करूंगा। ये क्वेश्चंस इस समय सभी बैंकिंग एग्जाम्स में, बैंक po में, बैंक clerk में, प्री एंड मेंस एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। काफ़ी ट्रेंडिंग ये क्वेश्चंस हैं। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। इस वीडियो क्लास में मैं आपको लॉजिकल रीजनिंग tricks बताऊंगा जिनकी मदद से आप इस तरह के क्वेश्चंस को कम से कम टाइम में एक्यूरेसी के साथ आप कर पाएंगे। देखिए, यहाँ पर मैंने डायरेक्शन नहीं दिए हैं इसमें, डायरेक्शन क्योंकि ये स्लाइड थोड़ा सा, ये क्वेश्चन बड़ा है, ठीक है, इसको मैं वर्बली आपको बता देता हूँ कि क्या करना है इस क्वेश्चन में। देखिए, यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया है और दो फिलर हैं इसमें, ठीक है। तो फर्स्ट फिलर में यहाँ से एक वर्ड आएगा और सेकंड फिलर में यहाँ से कॉलम बी से एक वर्ड आएगा और इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा वो आपका आंसर इसमें होगा, ठीक है। तो कॉलम बेस्ड क्वेश्चंस भी अलग-अलग तरीके से पूछे जाते हैं, लेकिन दूसरे क्वेश्चंस की अपेक्षा इनको करना थोड़ा सा आसान है। जैसे पैराजम्बल क्वेश्चन होते हैं, थोड़े से टफ होते हैं वो। अब देखिए, यहाँ से इसको पढ़ते हैं। The question whether a defaulting company can move a high court without approaching the debt recovery tribunal. देखिए, इसमें किसकी बात हो रही है, ये बात हो रही है कि जो डिफॉल्टिंग कंपनी है और उसमें एक डिस्प्यूट क्रिएट हो गया है, तो क्या वो कोर्ट में जा सकती है बिना डीआरटी में जाए, बिना डेट रिकवरी ट्राइब्यूनल में जाए, क्या वो डायरेक्ट कोर्ट में जा सकती है? अब देखिए, यहाँ पर मेरे मुंह से जो वर्ड निकला वो निकला डायरेक्ट, क्योंकि डायरेक्ट के साथ ये ये जो वर्ड है विदाउट ये लगता है, ठीक है। जैसे जैसे यदि मैं बोलूं कि he went there, he went there, he went there directly without asking his parents, तो नॉर्मली हम विदाउट uh, के साथ डायरेक्टिंग वर्ड को यूज़ करते हैं, डायरेक्ट वर्ड को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट में डायरेक्ट का इक्विवेलेंट वर्ड चाहिए। डायरेक्ट का इक्विवेलेंट वर्ड जो है वो है स्ट्रेट अवे। राइट अवे का मतलब होता है उसी समय, स्ट्रेट अवे का मतलब होता है डायरेक्टली। तो यहाँ पर हम स्ट्रेट अवे लगा सकते हैं। और दूसरा देखिए, दूसरा दूसरे में क्या क्या लिखा है, देखिए यहाँ पर हैज लगा है तो यहाँ पर आप थर्ड फॉर्म ही लगा सकते हैं। और एक ऐसा वर्ड लगा सकते हैं आप यहाँ पर जो अप के साथ जुड़ जाए। तो अप के साथ जुड़ने वाला जो <clears throat> जो वर्ड है वो है आपका क्रॉप्ड, क्रॉप्ड अप। क्रॉप्ड अप का मतलब अनएक्सपेक्टेडली किसी चीज का हैपन होना या अपीयर हो जाना, ठीक है। तो has again cropped up in the Gujarat High Court in the case G Industries versus Bank of Baroda. तो ये बैंक ऑफ बड़ौदा और जी इंडस्ट्रीज के बीच में एक डिस्प्यूट है और क्रॉप अप हुआ है। ये क्रॉप अप हुआ है मतलब अपीयर हुआ है या हैपन मतलब हुआ है ये, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्रॉप अप लगा सकते हैं और यहाँ पर आप स्ट्रेट अवे लगा सकते हैं, यानी यहाँ पर ए एंड ई आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा fourth, that is A E. ऐसे इन क्वेश्चंस को करना होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये है second question. After putting up a brave face for months and saying the airline would be revived. अब देखिए यहाँ पर कीवर्ड क्या है, यहाँ पर कीवर्ड है रिवाइव। रिवाइव मतलब पुनर्जीवित करना। कोई चीज़ डेड हो गई है या उसमें जान नहीं है या वो फंक्शनल नहीं है तो उसको रिवाइव करना। तो रिवाइव हम किसको करेंगे, जो डेड हो चुके। तो डेड का इक्विवेलेंट वर्ड चाहिए यहाँ पर। देखिए फंक्शनल तो बिल्कुल गलत होगा, डिक्लाइनिंग का मतलब नीचे आना, बिलीगर्ड का मतलब जो डेड तो नहीं कह सकते लेकिन जो काफी प्रॉब्लम में है, जो ट्रबल्ड है, उसको हम बोलते हैं बिलीगर्ड। तो बिलीगर्ड जो एयरलाइन होगी यहाँ पर, यहाँ पर बिलीगर्ड वर्ड आएगा, ठीक है, उसको रिवाइव किया जा सकता है। Bankers seems to have had a heart, मतलब इस एयरलाइन कंपनी ने बोला है कि इसको रिवाइव किया जाएगा, तो उसके बाद यदि, यदि इस कंपनी के पास आ, बैंक से कुछ लोन्स हैं तो बैंकिंग सेक्टर को एक राहत मिली है इससे कि बैंकिंग का जो पैसा है वो वापस आ जाएगा, ठीक है, जो लोन है वो वापस आ जाएगा। तो bankers seems to have had a change of heart, ठीक है, यहाँ पर ब्रेक ऑफ हार्ट हम नहीं बोल सकते क्योंकि आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो जाएगा। सॉफ्ट, सॉफ्ट हार्ट बोल सकते हैं, सॉफ्ट ऑफ हार्ट नहीं बोल सकते, चेंज ऑफ हार्ट बोल सकते हैं। मतलब चेंज ऑफ हार्ट का मतलब है कि उनका ओपिनियन चेंज हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई डिस्प्यूट हो सकता है, जैसे बैंक ने लोन दिया है इस कंपनी को और ये एयरलाइन कंपनी जो है घाटे में जा रही है, तो बैंक इनसे हो सकता है ऐसा बोल रही हो कि अब आगे से हम आपको लोन नहीं देंगे, लेकिन उन्होंने यदि प्रॉमिस किया है कि इस एयरलाइन कंपनी को रिवाइव हम करेंगे, तो बैंक, बैंक जो बैंकिंग सेक्टर है या जिन्होंने इनको लोन दिया है उनका चेंज ऑफ हार्ट हुआ है, ये यहाँ पर बोला जा रहा है इस सेंटेंस में। तो यहाँ पर एक तो बिलीगर्ड लगा सकते हैं बी, और एक हम चेंज लगा सकते हैं, यानी बी डी इसमें आपका सही आंसर होगा। तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो होगा फाइव, that is B D, ठीक है। तो ऐसे इन क्वेश्चंस को करना है। ये कॉलम बेस्ड क्वेश्चंस हैं, ये भी अलग-अलग तरीके से अलग-अलग पैटर्न पर पूछे जाते हैं, लेकिन सभी तरह के क्वेश्चंस में आपको लॉजिकल रीजनिंग को अप्लाई करना है। अब यहाँ पर देखिए the stock has been, has been, यहाँ पर हैज बीन का मतलब ये है कि यहाँ पर आपको वर्ब की आईएनजी फॉर्म चाहिए, ठीक है। Between rupees two one four and two eighty, इसका मतलब ये है कि शेयर प्राइस की इसमें बात हो रही है और शेयर प्राइस जो है वो इन दोनों फिगर्स के बीच में घूम रहा है।
देखिए मेरे मुंह से तो जो वर्ड निकला वो निकला कि घूम रहा है, तो घूमने के लिए तो इक्विवेलेंट वर्ड सर्कुलेटिंग है, लेकिन प्राइस इसमें क्या हो रहा है, प्राइस पहले बढ़ रहा है फिर कम हो रहा है फिर बढ़ रहा है, यानी इस रेंज में घूम रहा है, ठीक है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि इस, आ, इस प्राइस रेंज में जब वो मूवमेंट हो रही है तो इसको हम या तो वैसिलेट बोलेंगे या हम ऑसिलेट बोलेंगे। एक तरफ ऐसे जाना फिर आना फिर ऐसे जाना, मतलब बढ़ना फिर घटना, बढ़ना फिर घटना। इसके लिए जो सही वर्ड या तो वैसिलेट हम बोल सकते हैं या ऑसिलेट बोल सकते हैं, सर्कुलेट नहीं बोल सकते। वेटिंग तो बिल्कुल ही गलत है, ऑसिलेट, ऑसिलेट हम बोल सकते हैं। और यहां पर चूंकि पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है, the beginning of the year, ये पॉइंट ऑफ टाइम है बिगिनिंग ऑफ द ईयर, तो पॉइंट ऑफ टाइम को परफेक्ट टेंस के थ्रू हम यहां पर बता रहे हैं। यहां पर हैज भी लगा हुआ है जो कि हमें ये बता रहा है कि ये परफेक्ट टेंस है, तो यहां पर हम सिंस ही लगा सकते हैं। यानी इसमें सी एन ई का आपका एक कॉम्बिनेशन बनेगा, सी एन ई, ये इसमें कॉम्बिनेशन बनेगा सी एन ई, तो ये इसमें आपका आंसर होगा, ठीक है। अब देखिए एक ये क्वेश्चन है, the Delhi High Court has stated that दो courts have appointed independent arbitrators. Arbitrators मतलब कौन होते हैं, जैसे कोई डिस्प्यूट होता है दो पार्टीज के बीच में, तो उसके बीच में वो कोई डिस्प्यूट को रिजॉल्व करते हैं, ठीक है, उसको हम बोलते हैं arbitrator. When there is a, देखिए आर्बिट्रेटर की भूमिका तभी आती है जब, जब दो पार्टीज के इंटरेस्ट आपस में टकराते हैं, तो इसको हम बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। तो यहां पर केवल कॉन्फ्लिक्ट ही आ सकता है। कॉन्फ्लिक्ट यानी लड़ाई झगड़ा, डिस्प्यूट, दोनों के जो इंटरेस्ट हैं, दोनों के जो बेनिफिट्स हैं, उनके बीच में क्लैश हो रहा है, तो उसको हम बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। तो यहां पर कॉन्फ्लिक्ट ही आ सकता है। और यहां पर देखिए the arbitration act hasn't done और विद, यहां पर लिखा है डन और विद, तो यहां पर आप लगाएंगे डन अवे विद, ये एक फ्रेजल वर्ब होती है डन अवे विद, ठीक है। चूंकि, चूंकि ये हैजंट लगा है इसलिए यहां पर डन लिखा है। वैसे ये do away with, do away with का मतलब होता है किसी चीज को हटाना, तो यहां पर यूनिलैटरल राइट्स को हटाने की बात हो रही है एक्चुअली, तो उसके लिए यहां पर हम लगाएंगे अवे, ठीक है। तो सी एंड डी इसमें आपका आ, स-, आ, सही आंसर इसमें होगा। तो ये मैं कुछ बेसिक चीजें आपको बता रहा हूं, ये क्वेश्चंस काफी कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकते हैं। और देखिए इसमें दो दो ऑप्शन भी दिए हैं, जैसे A F N C E, तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। प्री एंड मेंस दोनों में ही पूछे जा सकते हैं, मेंस में थोड़े से और एडवांस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। अब आप यहाँ पर देखिए, the liberal arts university feature much lower perhaps because society sees greater employability for science, IT engineering graduates with their supposed. क्या बोल रहे हैं इसमें, इसमें ये बोल रहे हैं कि देखिए दो तरह की पढ़ाई होती है, एक पर तो हम प्रोफेशनल डिग्री लेते हैं जिसमें हम एमबीबीएस करते हैं, बीई करते हैं, एमबीए, सीए, ठीक है। तो और एक, एक दूसरी तरफ हम क्या करते हैं, बीए, एमए, ये जो सिंपल डिग्रीज होती हैं। तो ये जो प्रोफेशनल डिग्रीज हैं इनकी ज़्यादा डिमांड है मार्केट में, क्योंकि ये स्पेशलाइजेशन माने जाते हैं, ठीक है। The liberal art university feature much lower, liberal arts मतलब बीए, ठीक है, एमए, तो इनकी वैल्यू कम है क्योंकि, क्योंकि इनकी एम्प्लॉयबिलिटी नहीं है। साइंस, आईटी, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट, इनकी एम्प्लॉयबिलिटी ज़्यादा है क्योंकि इनमें एक स्पेशलाइजेशन है। तो यहाँ पर स्पेशलाइजेशन या स्पेसिफिक, स्पेसी, स्पेसिफिसिटी, स्पेसिफिसिटी, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पर स्पेशलाइजेशन की इसमें एक्चुअली बात हो रही है। तो यहाँ पर सी आपका आ जाएगा और यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं, देखिए then the unspecified scope of research in, in यहाँ पर देखिए क्या वर्ड आ सकता है, सच एज, सच एज के आगे क्या दिया है, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, लिटरेचर, यानी कई सारे सब्जेक्ट्स की बात हो रही है। यानी यहाँ पर आपको जो नाउन चाहिए वो प्लूरल नाउन चाहिए। अब इसमें से प्लूरल केवल एक ही है, डिसिप्लिन्स, ठीक है। तो जो अलग-अलग स्ट्रीम जो होती हैं, जैसे बीटेक अलग-अलग स्ट्रीम्स में करते हैं, ठीक है, तो उसको हम डिसिप्लिन्स बोलते हैं। तो यहाँ पर सी एन ई आपका आ, सही आंसर होगा, यानी इसमें आपका आंसर होगा थर्ड। तो इस तरीके से ये बेसिक कॉलम बेस्ड क्वेश्चंस हैं। कॉलम बेस्ड क्वेश्चंस सेंटेंस फॉर्म में भी हो सकते हैं, वर्ड फॉर्म में भी हो सकते हैं, ये वर्ड फॉर्म में है, सेंटेंस फॉर्म में भी होते हैं, ठीक है। अलग-अलग तरीके से अलग-अलग पैटर्न बना के एग्जामिनर, अ, क्वेश्चन ये बनाता है। लेकिन यदि सभी जगह आप लॉजिकल रीजनिंग को अप्लाई करते हैं तो इस तरह को आप आसानी से कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में मैंने पाँच क्वेश्चन लिए हैं। आई होप आपको ये अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे और आगे के इसके क्वेश्चंस मैं आगे की वीडियो क्लास में अपलोड करूंगा। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.